Stalls का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Stalls का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो स्टॉल का प्लूरल यानी बहुवचन होता है Stalls, यानी कि एक से ज़्यादा स्टॉल को हम Stalls कहते हैं। और स्टॉल का अर्थ होता है आसन, अग्रिम आसन, चबूतरा, घेरा, चौकी, दुकान, छोटी दुकान, चर्चा में बैठने का निश्चित स्थान या मंच के समीप वाली कुर्सियाँ, यानी कि मंच के पास वाली जो कुर्सियाँ होती हैं उनको स्टॉल कहते हैं और एक से ज़्यादा को हम Stalls कहते हैं। इसके अलावा Stalls का अर्थ होता है कि स्टॉल करता है या करती है, यानी कि स्टॉल का इस्तेमाल जब हम वर्ब के रूप में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही, she, it या सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ करते हैं तो रूल के अकॉर्डिंग इसके साथ एस लगाते हैं जिससे Stalls बनता है। और Stalls का अर्थ होता है कि स्टॉल करता है या करती है। और स्टॉल करने का अर्थ होता है टाल मटोल करना, टालना, रुक जाना, इंजन का बंद हो जाना, प्रगति को रोकना, कार्य को बाधित करना, रोकना, टालना या विलंब लगाना या विलंब करना, यानी किसी चीज़ में देरी करना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि लोग बाज़ार के स्टॉलों के आसपास जमा हो गए तो आप कहेंगे people clustered around the market stalls, people clustered around the market stalls.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।